Good morning children, today I will teach you inverse in maths बच्चो पिछले के वीडियो में मैंने आपको inverse 1 से लेके 20 तक सिखाया था बच्चो आज में नमबर 1 से 20 तक के बीच में कहीं से भी मैंने दे दिया है आपको उनके inverse लिखने है बच्चो inverse के मतलब तो आप जानते हैं जैसे 3 है तो 3 की spelling लिखना है 3 को हम लोगो inverse में लिखना है 3 को हम लोग 3 तो बोल दिये नमबर में बट इसको words में कैसे लिखेंगे उसी को आज write करेंगे So let's start ये first है क्या है? 3 और 3 को हम inverse में कैसे लिखते हैं इसकी spelling क्या लिखते हैं? टी, एच, आर, डबल ई, त्री Now next ये कौन सा नमबर है? 7 और 7 को हम लोग inverse में कैसे write करते हैं? S, E, V, E, N, 7 Now next ये कौन सी नमबर है? 10 और 10 को हम लोग inverse में लिखते हैं T, E, N, 10 Now next 14 14 की spelling होती है? F, O, U, R, T, W, E, N, 14 Next ये कौन सी नमबर है? 17 और 17 को हम लोग लिखते हैं? S, E, V, E, N, T, W, E, N 17 Now next ये नमबर है? 12 और 12 को write करते हैं हम लोग inverse में T, W, E, L, V, E, 12 Now next 20 20 की spelling होती है? T, W, E, N, T, Y, 20 Next 15 15 की spelling होती है? F, I, F, T, W, E, N 15 बच्चों जब ये मैं वीडियो आपको पढ़ा रही हूँ तो आप भी साथी साथ अपने math copy को निकाल लिया करें और साथी साथ मैं के साथी साथ आप लोग भी अपने math copy में लिख लिया करो और मेरे साथ सक बोलना भी चाहिए ताकि आप इस words को बोलना भी सिख जाएंगे एक बार फिर से मैं आपको इन words की spelling पढ़के बता रही हूँ 3. TH-R-E-E 3 S-E-V-E-N 7 T-E-N 10 F-O-U-R-T-E-N 14 S-E-V-E-N-T-E-N 17 T-W-E-L-V-E 12 T-W-E-N-T-Y 20 F-O-U-R-T-E-N 15 बच्चो आज के लिए बस इतना ही थैंग्च यू